सूरत में गणेश पंडाल पर पथराव मामले में बड़ा एक्शन। Yogi बाबा जैसा बुलडोजर एक्शन अब गुजरात में भी। कुटाई के बाद अब आरोपियों पर बुलडोजर एक्शन। तो आपको बता दें कि गुजरात के सूरत के सैयदपुरा इलाके में रविवार रात को गणेश पंडाल पर पथराव किया गया था। इसके बाद दोनों पक्षों में लड़ाई ना हो जाए इसके लिए पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले को शांत करवाया। वहीं इस मामले में तीस से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया गया और आज सुबह प्रशासन ने जहां से पथराव हुआ था वहां से अवैध अतिक्रमण को हटा दिया, वहां पर बुलडोजर चलाया गया है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, आरोपियों के यहां पर अब बुलडोजर की कार्रवाई देखने के लिए मिली है। अगर आपने देखा होगा ज्यादातर बुलडोजर की कार्रवाइयां जो है उत्तर प्रदेश में देखने के लिए मिलती है। आरोपियों के घर पर बुलडोजर चल गया, उनकी दुकानों पर बुलडोजर चल गया, अवैध निर्माण पर बुलडोजर चल गया। अब Yogi का बुलडोजर मॉडल जो है गुजरात में भी देखने के लिए मिल रहा है, जहां पर अवैध अतिक्रमण को रात हुई हिंसा के बाद सुबह बुलडोजर से हटा दिया गया। सूरत के डी सी पी भागीरथ गढ़वी ने इसे लेकर कहा कि यहां पथराव हुआ और रात से ही पुलिस तैनात है। अब स्थिति शांतिपूर्ण है, हमने इलाके को पूरी तरह से घेराबंदी में लिया हुआ है। लोग अब शांतिपूर्वक तरीके से रह रहे हैं। इलाके में जो अवैध अतिक्रमण था उसे भी हटा दिया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि बुलडोजर की कार्रवाई सुबह होते ही देखने के लिए मिली है। मौके पर भारी सुरक्षा बलों के साथ जो है पुलिस वहां पर मौजूद थी और उन्होंने इस कार्रवाई को लेकर भी अपने तरफ से पूरा बयान जो है दिया है। और क्या कुछ कह रही है डी जी पी सूरत, जरा सुनिए।
सुबह से आप देखें तो इस जगह पे कल पत्थर मारा हुआ था, पुलिस ने डिप्लॉयमेंट कर दिया था रात से। माहौल शांतिपूर्ण है, बंदोबस्त लगा दिया था। हमारे जो एक्सपर्ट्स होते हैं बंदोबस्त के लिए, जो खास करके इस तरह की घटनाओं में अपनी कामगिरी उसके लिए ट्रेंड होते हैं, उस तरह के सारे जवान यहाँ मौजूद हैं। व्हीकल्स जो एंटी राइटिंग गियर्स, इक्विपमेंट्स, वज्र वाहन, एंटी राइट व्हीकल्स और दूसरे प्रिजन वाहन वगैरह यहाँ को डिप्लॉय करके पूरे एरिया को हमने डोमिनेट भी किया है। पूरे एरिया में हमने शांति का माहौल भी बनाए रखा है। और अभी आप देख सकते हैं कि काफ़ी आसानी से लोग यहाँ पे आवन जावन कर रहे हैं, किसी को कोई तकलीफ नहीं है। महिलाएं, बूढ़े, बच्चे सभी लोग आवन जावन कर रहे हैं। देख सकते हैं कि सारी दुकानें भी खुली हुई है और रोजाना जो कामकाज होता है उसी तरह का यहाँ माहौल है। कल की घटना को लेकर जिस भी जगह पे हमें शक है वहाँ पे हमारी इन्वेस्टिगेशन टीम और हमारी डिटेक्शन की टीम दोनों आइडेंटिफाई कर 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 जहाँ भी हमें जो भी सस्पिशियस प्लेस लग रही है वहाँ पे हम कॉम्बिंग भी करेंगे और वहाँ से जो आइडेंटिफाई किए गए लोग हैं उनके ऊपर कार्रवाई।
तो जैसा कि आपने सुना, उन्होंने कहा कि किस तरीके से कल रात को हिंसा हुई, पत्थर फेंके गए थे और आज बुलडोजर की कार्रवाई हुई है। अभी जो सिचुएशन है वो शांतिपूर्ण है और हमने पूरी तरीके से जो एरिया है उसे छावनी में बदल दिया है। उन्होंने कहा है कि जो इलीगल इंक्रोचमेंट था उसे अब पूरी तरीके से क्लियर कर दिया गया है। सूरत के सैयदपुरा इलाके में गणेश पंडाल पर पथराव के कारण इलाके में तनाव की स्थिति बन गई। पथराव की घटना के खिलाफ गुस्साए स्थानीय लोग सड़कों पर उतर आए और इसका कड़ा विरोध जताया। बढ़ती भीड़ को नियंत्रित करने के लिए पुलिस को लाठी चार्ज तक करना पड़ा और आंसू गैस का इस्तेमाल भी करना पड़ा। गुजरात के गृह मंत्री हर्ष संघवी ने कहा कि पथराव में छह लोग शामिल थे। संघवी ने मीडिया ब्रीफिंग के दौरान कहा कि सभी छह लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया, साथ ही सत्ताईस अन्य लोगों पर इस कृत्य को भड़काने का आरोप है। उन्होंने लोगों का आश्वासन दिया और कहा कि जांच चल रही है, शांति भंग करने वाले किसी भी व्यक्ति को छोड़ा नहीं जाएगा, कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कानून व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए सूरत के सभी इलाकों में पुलिस तैनात है। सूरत के पुलिस आयुक्त अनुपम सिंह गहलोत ने भी अतिरिक्त विवरण देते हुए बताया कि शुरुआती पथराव बच्चों के एक समूह द्वारा किया गया, जिसके बाद अब बड़ी झड़प हुई। पुलिस ने तुरंत इसमें शामिल लोगों को हिरासत में ले लिया। शांति बनाए रखने के लिए एक हजार से ज्यादा पुलिसकर्मियों को वहां तैनात जो है किया गया है। इस मामले पर लगातार जो है ऑफिशियल्स की बयानबाजियां देखने के लिए मिल रही है। लगातार जो है वो जो है आप कह सकते हैं कि अपने तरफ से प्रतिक्रिया देते हुए नजर आ रही है। अब इस मामले को लेकर डी सी पी सूरत को तो आपने सुना ही, साथ ही साथ वहां पर और भी जो लोग वहां पर मौजूद थे उनका भी इस मामले पर जो है बयान सामने आया है। आपको बता दें कि राजदीप नकुम डी सी पी एस ओ जी सूरत, उनका भी बयान सामने आया है। क्या कह रही है वो डी जी पी, जरा सुनिए।
कल रात एक घटना बनी थी जिसमें छह एक लोग गणेश जी का जो पंडाल था वहाँ पे जाके उसने पत्थर फेंका। उसके बाद उनको पुलिस ने तुरंत अरेस्ट कर लिया और उसके बाद दो कम्युनिटी के लोग के वो इकट्ठे हो गए, लेकिन पूरे शहर की पुलिस और उच्च अधिकारी यहाँ पे हाजिर थे और पूरी परिस्थिति कंट्रोल में ले लिया गया। तीन ऑफेंस रजिस्टर किए और उसमें सत्ताईस लोगों को राउंड अप किया है। धारा तीन सौ सात और धार्मिक जो बोलते हैं कल्चरल लागनी दुबाने का, वो सब जो धाराएं उनमें लागू है।
पत्थर फेंकने वाले सभी लोगों को पकड़ा गया। सूरत पुलिस द्वारा खास ध्यान रखा गया था कि पत्थर फेंकने वाला एक भी व्यक्ति छूटना नहीं चाहिए, लेकिन एक भी बेगुनाह व्यक्ति भी इसमें पकड़ा ना जाए। इसके लिए सूरत पुलिस ने अलग अलग टेक्नोलॉजियों का खास उपयोग किया था। खास तौर पे सी सी टी वी है, वीडियोग्राफी है, ड्रोन, ये सभी के विजुअल्स के माध्यम से ये सभी असामाजिक लोगों को पकड़ा गया है और आ, आज सभी लोगों को कोर्ट में पेश किया जाएगा। खास तौर पे मेरा यह मानना है कि पत्थर फेंकने वाला वो खाली कानूनी गुनहगार नहीं है, वो समाज का सबसे बड़ा गुनहगार है। कानून तो कानून का काम करेगा ही, लेकिन ऐसे समय पे समाज की खुद की भी एक जिम्मेदारी है कि अपने युवाओं को, बच्चों को सही मार्ग पे ले जाने की कोशिश की जाए। ये गुजरात ये गुजरात आज जब देश का ग्रोथ इंजन है, यही गुजरात की धरती ने सभी लोगों को आगे बढ़ने का अवसर दिया है। किसी के बच्चों का भविष्य यहाँ पे बना, किसी की बच्ची का भविष्य यहाँ पे बना, परिवारों को नौकरी, रोजगारी, व्यापार, सभी चीजों के अवसर यहाँ पे मिले हैं। मात्र गुजरात के युवाओं को नहीं, लेकिन देश भर के युवा जिसने अपने परिवार को आगे बढ़ाने का सपना देखा है, ऐसे युवाओं को रोजगारी देने का सबसे बड़ा केंद्र वो गुजरात बना है। ऐसे अपने गुजरात में इस प्रकार से गुजरात की शांति को ठेस पहुंचाने की कोशिश करने वाले लोगों को कड़ी सख्ताई से लिया गया है और गुजरात पुलिस एवं सूरत पुलिस का हमेशा एक नारा रहा है, एक काम करने की शैली रही है कि जो कायदे में रहेंगे वो ही फायदे में रहेंगे, कानून तोड़ेंगे तो गुजरात पुलिस किसी को नहीं छोड़ेगी।
तो जैसा कि आपने राजदीप नकुम जी को भी सुना, उन्होंने भी यही बात बताई है कि ये पहले पथराव हुआ और अब कार्रवाई हुई है और पुलिस बल की तैनाती की गई है ताकि शांतिपूर्ण तरीके से चीजों को किया जाए। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बता दिया है कि सत्ताईस से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार जो है किया गया, डिटेन किया गया है और इस मामले में जो लोग भी इन्वॉल्व थे उनके ऊपर भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो आपको बता दें कि ये मामला काफी आप कह सकते हैं कि हैरान कर देने वाला था, क्योंकि शांतिपूर्ण तरीके से पंडाल में काम चल रहा था। गणेश चतुर्थी का इस वक्त समय चल रहा है, लोग भगवान गणपति को विराजमान करके पूजा पाठ कर रही है, लेकिन ऐसे में ही रंग में भंग डालने वाले कुछ लोग, कुछ ऐसे असामाजिक तत्व जो है वो ऐसे बर्दाश्त नहीं कर पाए। पहले बच्चों ने पत्थरबाजी की और जब मामला बढ़ा तो इससे शांति भंग हो गई और पुलिस को इस मामले में आनन फानन में एक्शन लेना पड़ा। और अब अगर आप देखेंगे तो गणेश पूजा में पथराव के बाद अब गुजरात में जो है Yogi Yogi गुजरात, क्योंकि Yogi का बुलडोजर मॉडल वहां पर देखने के लिए मिला है। यूपी वाला बुलडोजर चलाने की मांग की जा रही थी और अब जो है बुलडोजर एक्शन भी देखने के लिए मिला। रात भर चलाए गए ऑपरेशन में सूरत पुलिस ने सत्ताईस से ज्यादा आरोपियों को गिरफ्तार किया था। वैसे मैं आपको बता दें कि मुस्लिम बहुल्य सैयदपुरा में वारियावी लाल जो है लाल गेट इलाके में गणेश पूजा का आयोजन किया गया था और तभी ये घटना को अंजाम दिया गया। देश गुजरात की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम समुदाय के कुछ लड़के पहले ऑटो में पत्थरों को भरकर लेकर आए। आप समझिए कि किस तरीके से सुनियोजित तरीके से पथराव किया गया है कि ऑटो के अंदर वो पत्थरों को भरकर लेकर पहुंचे थे पंडाल पर, फिर उन्हें पथराव किया। स्थानीय लोगों ने दो को इसमें से पकड़ लिया और पुलिस के हवाले किया। गणेश पंडाल पर पथराव की खबर के बाद इलाके में सांप्रदायिक तनाव उत्पन्न हो गया, क्योंकि वो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से आ रहे थे और वहां पर वो जो है अगर आप कहेंगे मेजोरिटी में वो पर्टिकुलर कम्युनिटी के लोग रहते थे। अब बड़ी संख्या में लोग सैयदपुरा पुलिस थाने के बाहर जुट गए, सड़क पर बैठकर जय श्री राम के नारे लगाने लगे और इस दौरान कुछ वाहनों को भी नुकसान पहुंचा गया। पुलिस ने हल्का बल प्रयोग करके भी भीड़ को नियंत्रित करने की कोशिश की। पुलिस कमिश्नर, शहर के मेयर, स्थानीय विधायक मौके पर पहुंचे और लोगों को शांत कराने की कोशिश की। विधायक कांति बलार ने लोगों को संबोधित भी किया और लोग Yogi Yogi के नारे लगाते रहे, बुलडोजर एक्शन की मांग करते रहे और आखिरकार आज सुबह बुलडोजर एक्शन देखने के लिए मिला। इलीगल इंक्रोचमेंट जो है उसे साफ करा दिया गया है। और जैसा कि आपने डी जी पी का बयान भी सुना, उन्होंने कहा कि रात में पथराव को लेकर अब सुबह एक्शन हुआ है और हजार से ज्यादा पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है ताकि शांति यहाँ पर बहाल की जा सके। तो ऐसे में हमने आपको पूरा मामला विस्तार से बताया। इस मामले पर अब आपकी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर जरूर साझा करिए।